तो दोस्तों, आज फरवरी की 24 तारीख है और आज का जो ये वीडियो है, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ कुछ kitchen garden के रिलेटेड, जो भी मेरे सब्सक्राइबर दोस्त kitchen garden के जो प्लांट्स रहते हैं उसमें इंटरेस्ट रखते हैं, तो उसी के रिलेटेड कुछ बहुत ही सुंदर ख़ास पौधे जिनको आप अपने गार्डन में जगह दे सकते हैं और जो आपको बहुत अच्छा सा रिजल्ट भी देंगे, वो पौधे शेयर करूंगा। क्या उनके नेम्स हैं वो बताऊंगा, कुछ इनके जो प्राइजेज़ हैं वो भी बताने की कोशिश करूंगा। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। वीडियो मैं एक nursery से शूट कर रहा हूँ, हालांकि मेरे पास बहुत से जो kitchen garden के रिलेटेड जो प्लांट्स हैं वो अवेलेबल नहीं है। तो इस nursery का क्या एड्रेस है, क्या कॉन्टैक्ट नंबर है, ये भी आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आप चाहें तो इस nursery में विजिट करके वो प्लांट्स जो हैं वो परचेज़ कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बताता हूँ आपको इन्हीं कुछ पौधों के बारे में और उनकी जो कुछ जानकारी है वो भी देता हूँ। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो प्लांट है दोस्तों इस लिस्ट के अंदर, ये देखिए, ये तेज पत्ते का पौधा है, इसको तेज पत्ता बोलते हैं और किचन में रेगुलर यूज़ होता रहता है ये जो प्लांट है। तो इसको आप बहुत ईजिली गमले में, धूप में ये पौधे चलते हैं, गमले में ग्रो कर सकते हैं। अगर प्राइस रेंज की बात करूं तो ये जो पौधे इनके जो प्राइजेज़ हैं वो, इसका प्राइस मेनली सेवेंटी रुपीज़ है, सत्तर रुपये। तो हेल्दी प्लांट है। इस तरह से देखिए इसकी जो नई पत्तियां ऊपर की साइड से आपको ग्रो करती हुई दिखाई देंगी। फिर नंबर दो पर इसके बाद ये जो पौधा आपके साथ शेयर कर रहा हूँ दोस्तों, इसको दालचीनी बोलते हैं। दालचीनी का भी जो पौधा रहता है ये रेगुलर यूज़ में आता है। और इन पौधों की जो लकड़ी है, जो इसकी वुड रहती है, उसका बड़े होने पर उसका भी बहुत आसानी से जो इस्तेमाल है वो भी किया जाता है। तो प्राइस रेंज की बात करूं, इसका जो प्राइस है वो हंड्रेड रुपीज़ है। और इस पौधे को भी जो आपने ग्रो करना है वो धूप में ग्रो करना है, सनलाइट में। नंबर तीन पर जो ये प्लांट शेयर कर रहा हूँ दोस्तों, ये ऑल स्पाइस का प्लांट है, इसको ऑल स्पाइस बोलते हैं। अगर आप इसके पत्ते को मसल कर देखेंगे तो आपको जैसे गरम मसाला रहता है कुछ उस तरह से फ्रेगरेंस आएगी, बिल्कुल ऐसा लगेगा जैसे आपने गरम मसाले के पौधे को हाथ लगा लिया। तो इस तरह से ये ऑल स्पाइस प्लांट रहता है, इसको इसी कारण से जो नाम है वो ऑल स्पाइस दिया गया है। इस पौधे की देखिए मिट्टी थोड़ी सी नमी के अंदर है, तो इस तरह से मिट्टी इनकी थोड़ी सी नमी के अंदर रखिएगा, पौधे बहुत हेल्दी से अच्छे से ग्रोथ करते हैं। प्राइस रेंज की बात करूं, इसका जो प्राइस है वो हंड्रेड रुपीज़ है, सौ रुपये। फिर नेक्स्ट जो प्लांट है दोस्तों, इस तरह से इसको कैम्फर या कपूर का पौधा बोलते हैं। बहुत से कमेंट्स आए थे कपूर का पौधा हमें कहाँ से मिलेगा, तो देखिए इस nursery में ये जो कपूर का पौधा है ये अवेलेबल है। हालांकि ये अभी छोटे प्लांट्स हैं। ऑलरेडी मेरी वीडियो अवेलेबल है कपूर के प्लांट पर, किस तरह से इसकी केयर करनी चाहिए, किस तरह से इसको ग्रो करना चाहिए। और यहाँ पर आप देखिएगा इसकी जो नई शूट्स हैं वो ऑलरेडी मौसम के हिसाब से निकलना स्टार्ट हो चुकी हैं। प्राइस रेंज की बात करूँ तो इसका भी जो प्राइस है यहाँ पर इस तरह से पैकेट में लगे हुए प्लांट का प्राइस वो हंड्रेड रुपीज़ है, सौ रुपये।
फिर नेक्स्ट जो प्लांट है दोस्तों, इस तरह से ये इलायची का पौधा है। इलायची भी घर में यूज़ की जाती है और बहुत ज़्यादा यूज़ की जाती है। सभी तरह के मसालों में और खानों में इसका इस्तेमाल किया जाता है खुशबू के लिए। तो इलायची का पौधा है, हालाँकि हमारे एरिया में मैं कह नहीं सकता कि इस तरह से इसके ऊपर जो इलायची है वो ग्रो कर पाएगी या नहीं, लेकिन आप इसके पौधे को ज़रूर ग्रो कर सकते हैं। गमले में बहुत आसानी के साथ इसका जो पौधा है वो ग्रो हो जाता है। प्राइस रेंज की बात करूँ, इसका जो प्राइस है वो सिक्सटी रुपीज़ है। थोड़ा सा मीडियम साइज़ का प्लांट है और इसको भी धूप में रखना सही रहता है। नेक्स्ट जो प्लांट है दोस्तों, इस तरह से ये लेमन ग्रास है। लेमन ग्रास भी बहुत बेनिफिशियल रहती है और इसका भी use regular day to day life में किया जाता है। तो इसके भी नीचे से बहुत से जो प्लांट्स हैं मल्टीपल, वो टाइम टू टाइम ग्रो करते रहते हैं। सेमी शेड में या धूप में इसको ग्रो कर लीजिए, अच्छे से ग्रोथ मिलेगी। और प्राइस रेंज की बात करूँ तो इसका जो प्राइस है वो बहुत ही रीजनेबल है, केवल थर्टी रुपीज़, तीस रुपये में ये जो पौधा है यहाँ पर अवेलेबल है। नेक्स्ट अगर प्लांट की बात करूँ तो ये भी इस तरह से कुछ चार इंच के पैकेट के अंदर लगा हुआ प्लांट है और ये हींग का पौधा है, इसको हींग बोलते हैं। हींग का पौधा घर में लगाना वैसे भी अच्छा माना जाता है, इसको शुभ माना जाता है। तो इस प्लांट को भी आप घर में ग्रो कर सकते हैं बहुत आसानी के साथ। ये जो प्लांट है ये गमले में चल जाता है। प्राइस रेंज की बात करूं तो इस पौधे का जो प्राइस है ये हंड्रेड रुपीज़ है, सौ रुपये। और नेक्स्ट जो प्लांट है दोस्तों, ये कड़ी लीफ या कड़ी पत्ते का पौधा है। कड़ी लीफ अक्सर हर एक घर में ग्रो किया जाता है और बहुत आसानी के साथ ये ग्रो भी कर जाता है। मेरी ऑलरेडी बहुत सी वीडियोस अवेलेबल हैं किस तरह से इसको फर्टिलाइज़ करना चाहिए, किस तरह से ग्रो करना चाहिए और ख़ास तौर पर किस तरह से इस पौधे को घना या बुशी बनाना चाहिए। सेमी शेड एरिया इस पौधे को बहुत पसंद रहता है। हल्का सा मिट्टी में जो मॉइस्चर है वो दीजिएगा तो ये पौधा बहुत अच्छे से ग्रोथ करता है। रेट की बात करूँ तो इसका जो प्राइस है वो केवल थर्टी रुपीज़ है, तीस रुपये। नेक्स्ट अगर बात करूं दोस्तों, ये तुलसी जी का पौधा है। तुलसी का भी अब जो ग्रोइंग सीजन है वो ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। ये जो आप मेरे हाथ में देख रहे हैं ये राम और श्याम तुलसी है। एक आपको काले गहरे रंग में दिखाई देगी, दूसरा इस तरह से ग्रीन कलर के अंदर। तो दोनों को बहुत शुभ माना जाता है घर में ग्रो करना। इस तरह से छोटे-छोटे ही पैकेट में ये जो प्लांट है ये अवेलेबल हैं। खासतौर पर ये पौधे कटिंग से, सीड से, सभी तरह से बहुत ईजिली ग्रो भी कर जाते हैं। किस तरह से तुलसी केयर करनी चाहिए, किस तरह से फर्टिलाइज़ करना चाहिए अच्छी ग्रोथ के लिए। और सनलाइट इसको पसंद रहती है। इसके ऊपर मैंने एक जो कंप्लीट वीडियो है वो ऑलरेडी शेयर की है। तो इस तरह से आप तुलसी का भी घर में जो प्लांट है वो ग्रो कीजिएगा, बहुत शुभ माना जाता है इस पौधे को ग्रो करना। और इस वीडियो के लास्ट में जो ये प्लांट आपके साथ शेयर कर रहा हूँ दोस्तों, इसको इंडियन बोरेज प्लांट बोलते हैं। वैसे ये ओरिगेनो का पौधा रहता है। इसको अगर आप इसकी पत्ती को मसलेंगे तो उसके अंदर आपको कुछ आ, कह सकता हूँ कि अजवाइन के टाइप की जो खुशबू है वो निकल कर आती है। तो हर्बल मेडिसिनल इसके बहुत से बेनिफिट्स भी रहते हैं। पूरी धूप में ये इजीली ग्रो कर जाता है। सकुलेंट की तरह इसकी पत्तियां रहती हैं, बहुत आसानी के साथ कटिंग से भी ग्रो कर जाता है। प्राइस रेंज की बात करूँ, इस तरह से जो रेडी प्लांट है यहाँ पर इसका जो प्राइस है वो ट्वेंटी रुपीज़ है, बीस रुपये।
तो बस दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। इसी तरह से और भी बहुत से पौधे हैं जिनको आप अपने kitchen garden के लिए ग्रो कर सकते हैं, जो बहुत इजी टू ग्रो रहते हैं और बहुत अच्छा जो रिस्पॉन्स है वो भी आपको देते हैं। तो बस आज की इस छोटी सी वीडियो में इतना ही। जल्द ही मिलते हैं किसी और नए टॉपिक के साथ, किसी और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, happy gardening, take care.